Hello guys, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरिप्रिय पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में बुद्धि के सिद्धांत के टॉपिक पर। आज हमारा तीसरा पार्ट है। अगर आपने पिछले दो पार्ट नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से पिछले वीडियो जरूर देखिएगा। जो भी टॉपिक इस समय चल रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम में जो है आ सकते हैं, चाहे आप सुपर टेट देने जा रहे हो, टेट देने जा रहे हो या ctet देने जा रहे हो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। देखिए, पहले थ्योरी पढ़ेंगे हम लोग, फिर बाद में जो है आपके लिए कुछ एमसीक्यूज हैं, जिससे आप जान पाएंगे कि आप जो है कितना सीख रहे हैं मेरे वीडियो से। ठीक है, पहला हमारा आज का सिद्धांत है बहुकारक सिद्धांत। देखिए, इसको याद करने की मैंने ट्रिक बताई थी। बहू, जब हम बहू लेने जाते हैं, यानी कोई जब बूढ़ा व्यक्ति होता है उसके बाल जो है सफेद होते हैं, तो वो डाई करके, देखिए थार्नडाइक में देखिए डाई आ रहा है, तो जो बूढ़ा व्यक्ति होता है वो डाई करके बालों को जो है काला करके बहू लेने जाता है। तो बहुकारक सिद्धांत जो है थार्नडाइक ने दिया था। थार्नडाइक कहाँ के निवासी थे? यूएसए के निवासी थे। इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए, बहुकारक सिद्धांत के अंतर्गत थार्नडाइक महोदय कहते हैं कि बुद्धि के अंतर्गत बहुत से तत्व या कारक होते हैं। व्यक्ति जितनी मानसिक क्रियाएं कर सकता है उतने तत्व बुद्धि में पाए जाते हैं। देखिए, जैसे मान लीजिए ये हमारी बुद्धि है, ये हमारी इंटेलिजेंस है, और इसके अंदर बहुत से, यानी बहुत सी हम मानसिक क्रियाएं करते हैं। हम सोचते हैं हम डॉक्टर हैं, हम इंजीनियर हैं, हम वैज्ञानिक हैं, तो जितनी भी हम मानसिक क्रियाएं करते हैं उतने तत्व जो है बुद्धि में पाए जाते हैं। ठीक है, और इन्होंने जो है अपने सिद्धांत की तुलना जो है बालू के टीले से की थी। इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा। परमाणुवाद का सिद्धांत जो है बहुकारक सिद्धांत कहा जाता है। ठीक है, देखिए बालू के टीले में जो है क्या होता है, ऊंचाई होती है, चौड़ाई होती है, क्षेत्रफल होता है और गति होती है। आपने देखा होगा जब हवाएं चलती हैं रेगिस्तान में जो है तो ऊंचे ऊंचे टीले होते हैं, चौड़े चौड़े टीले होते हैं, उनका क्षेत्रफल होता है। लेकिन जब वो उन पर हवा लगती है तो वो जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, यानी जो है उसमें गति भी पाई जाती है। तो बहुकारक सिद्धांत जो है वो बालू के टीले का सिद्धांत कहलाता है। और इन्होंने जो है बालू के टीले में बताया ऊंचाई, चौड़ाई और क्षेत्रफल और गति होती है। ऊंचाई से कहते हैं कि बालक या व्यक्ति कहाँ तक सीखेगा, ये ऊंचाई दर्शाती है बालू के टीले की। चौड़ाई दर्शाती है कि बालक जो है विभिन्न कार्य कर सकता है, मतलब चौड़ाई दिखाती है कि मतलब बालक जो है कितने विभिन्न कार्य कर सकता है। क्षेत्रफल दर्शाता है कि कार्यों की कितनी संख्या है। गति जो है, जो बालू के टीले की गति है वो सीखने की गति दर्शाती है बालक की। ठीक है, तो बुद्धि के बहुत सारे तत्व होते हैं, ये किसने बताया है? थार्नडाइक महोदय ने बताया है। देखिए एक उदाहरण है, ये कहते हैं कि एक शिक्षक जो है डांसर सिंगर हो सकता है। ठीक है, तो बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत आप समझ गए होंगे कि बुद्धि के बहुत सारे तत्व होते हैं, इसी वजह से इसके सिद्धांत को जो है, ये जो सिद्धांत है ये बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत कहलाता है।
देखिए, थार्नडाइक महोदय के बारे में सभी जानते हैं, ये बहुत ही फेमस मनोवैज्ञानिक है। इन्होंने जो है सीखने का जो है कौन सा सिद्धांत दिया था? उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत। कौन सा दिया था? उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत दिया था। उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत दिया था। उद्दीपक को इंग्लिश में स्टिमुलस कहा जाता है और अनुक्रिया को रिस्पांस कहा जाता है। इसी वजह से इनके सिद्धांत को एसआर थ्योरी के नाम से भी जाना जाता है। अपने सिद्धांत उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत को सिद्ध करने के लिए इन्होंने किस पर प्रयोग किया था? इन्होंने जो है बिल्ली पर प्रयोग किया था। ठीक है, इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा। सीखने के जो है इन्होंने टोटल आठ नियम दिए थे। कितने नियम दिए थे? आठ नियम। प्राथमिक नियम थे तीन। कौन कौन से? तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम और अभ्यास का नियम। जो प्रभाव का नियम है वो दंड और पुरस्कार का नियम, संतोष व असंतोष का नियम भी कहलाता है। अभ्यास के नियम को जो है दो भागों में बांटा गया है, उपयोग का नियम और अनुप्रयोग का नियम। तो इस पॉइंट को आप लोग ध्यान रखिएगा। तत्परता के नियम के अंतर्गत ये बताते हैं कि बच्चा जब तक सीखने के लिए तत्पर नहीं होगा तब तक वो सीख नहीं सकता है। प्रभाव का नियम जो है मतलब जो चीज जैसा इफेक्ट डालती है बच्चा उसी प्रकार से सीखता है। अगर बच्चे को किसी चीज के लिए दंड दिया जाएगा तो वह उस काम को नहीं करेगा। अगर बच्चे को किसी कार्य को करने में संतोष मिलता है तो वह उस काम को करेगा। अगर असंतोष मिलेगा तो वह उस काम को नहीं करेगा। अगर बच्चे को पुरस्कार दिया जाता है किसी कार्य के लिए तो वह उस कार्य को करेगा। इसी वजह से इनका जो सिद्धांत है प्रभाव का सिद्धांत नहीं मतलब नियम जो है प्रभाव का नियम, दंड व पुरस्कार का नियम और संतोष व असंतोष का नियम कहलाता है। अभ्यास का नियम क्या होता है? देखिए, प्रैक्टिस जो है वो व्यक्ति को परफेक्ट बनाती है। ठीक है, अगर हम किसी कार्य को लगातार करते रहेंगे तो हम जो है परफेक्ट हो जाएंगे, लेकिन अगर जो है हम काम को जो है रोक देंगे तो जो है परफेक्टनेस जो है हमारी खत्म हो जाती है। तो ये तो थे हमारे तीन प्राथमिक नियम। पांच जो है हमारे वो गौण नियम है। एग्जाम में पूछा जाता है कि प्राथमिक नियम कितने हैं? तीन, और गौण नियम कितने हैं? पांच। गौण नियम कौन कौन से हैं? बहुप्रतिक्रिया का नियम, मनोवृत्ति का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, आत्मीकरण का नियम और संबंधित परिवर्तन का नियम। एग्जाम में कैसे प्रश्न बनेगा? बनेगा, पूछेगा कि जो है सीखने के प्राथमिक नियम निम्न में, मतलब सीखने का प्राथमिक नियम निम्न में से कौन सा नहीं है। तीन ये दिए होंगे, गौण में से एक उठा लेगा, तो जो गौण वाला होगा वो आपका प्राथमिक नियम नहीं होगा और बाकी जो तीन है वो आपके प्राथमिक नियम होंगे। तो इस प्रकार से जो है प्रश्न पूछे जाते हैं। बहुकारक सिद्धांत जो किसने दिया है? थार्नडाइक महोदय ने दिया है। अगला जो है वो है बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत। ये देखिए थर्स्टन महोदय ने 1938 में दिया था। थर्स्टन जो थे ये यूएसए के निवासी थे। थर्स्टन, जो चीज समूह में होती है, यानी मान लीजिए जो ट्रक है हमारा, ट्रक का जो वजन होता है वो किसमें तौला जाता है, यानी जो है समूह में जो है इसमें गाड़ियां मोटरसाइकिल भरी हुई है ट्रक में, तो इसका वजन जो है किसमें तौला जाएगा? टन में। तो समूह कारक सिद्धांत जो किसने दिया है?
थर्स्टन ने। थर्स्टन कहाँ के निवासी थे? यूएसए। इनकी पुस्तक थी प्राइमरी मेंटल एबिलिटी, प्राथमिक मानसिक योग्यता। इन्होंने जो है बताया है कि बुद्धि के कुल तेरह तत्व होते हैं, लेकिन वर्तमान में केवल सात ही प्रचलित हैं इनके सिद्धांत को लेकर के। तो बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत जो है थर्स्टन ने दिया था। इनकी पुस्तक है प्राइमरी मेंटल एबिलिटी, प्राथमिक मानसिक योग्यता। देखिए, ये कहते हैं जो सात तत्व हैं, ये बुद्धि की सात जन्मजात योग्यताएं हैं। ये जो योग्यताएं हैं, ये बुद्धि की जो योग्यताएं हैं, ये व्यक्ति में जन्म से होती हैं और ये सातों का समूह जो है इंटेलिजेंस यानी बुद्धि का निर्माण करता है। तो आइए देख लेते हैं सात तत्व कौन कौन से हैं। एस, एस मतलब होता है स्पेशल एबिलिटी, प्रेक्षण योग्यता। एन मतलब होता है नंबर एबिलिटी, अंक योग्यता। अंक मतलब जोड़ना घटाना, उसको एक से सौ तक गिनती आना, ठीक है। वर्बल एबिलिटी यानी शाब्दिक योग्यता, बोलने की योग्यता। रीजनिंग एबिलिटी यानी तर्क करने की योग्यता, क्या सही है हमारे लिए, क्या गलत है, पापा मम्मी हमारे लिए अच्छे हैं, आस पड़ोस के जो लोग हैं वो अच्छे नहीं हैं। तो ऐसी योग्यताएं, क्या सही है, मतलब आग के पास जाना अच्छा है, आग को हम अगर छू लेंगे तो जल जाएंगे और पानी के पास जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार से तर्क करने की योग्यता जो है रीजनिंग एबिलिटी जो है ये बच्चे में जन्म से होती है। Memory ability M, memory ability यानी स्मरण योग्यता, याद रखने की योग्यता। वर्ड एबिलिटी वाक्य योग्यता। परपेक्चुअल एबिलिटी यानी पर्यवेक्षण योग्यता। तो बच्चे में जो है सात जन्मजात योग्यताएं होती हैं और इन सात जन्मजात योग्यताओं का समूह जो है बुद्धि कहलाता है। देखिए इसको याद रखने की ट्रिक है सन वी रम वी पी। देखिए सन मतलब हो जाएगा और वी मतलब सन वी मतलब एस मतलब स्पेशल एबिलिटी, एन मतलब नंबर एबिलिटी, वी मतलब verbal ability. Ram V P, R मतलब रीजनिंग, एम मतलब मेमोरी, डब्ल्यू मतलब वर्ड और पी मतलब परपेक्चुअल एबिलिटी। तो ये सात जन्मजात योग्यताओं का जो समूह है वो आपका क्या होता है, बुद्धि होता है, इंटेलिजेंस होता है। तो इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा। हमारा जो ये समूहकारक सिद्धांत यहीं पर समाप्त होता है। आगे बढ़ेंगे, बुद्धि का तरल ठोस का सिद्धांत। देखिए जो आरबी कैटल है भैया हमारे, देखिए जो हमारी केतली होती है चाय की, बंद वाली होती है भैया, देखिए बंद वाली केतली है और इस प्रकार से जो है इसमें होता है। तो देखिए जो हमारी केतली होती है वो ठोस होती है और इसमें जो चाय होती है गरम गरम, जो हम लोग जो है सुबह सुबह उठ के पीते हैं, कोई लोग जो है नहीं पीते हैं चाय, किसी को चाय पसंद नहीं होती है। तो ठोस केतली में जो है तरल चाय, ठोस केतली में तरल चाय, केटली मतलब केटल, कैटल। तो जैसे आता है तरल ठोस सिद्धांत बुद्धि का किसने दिया है, आरबी कैटल ने। तो देखिए इन्होंने दो प्रकार से बताया है कि दो प्रकार की बुद्धि होती है, एक होता है तरल बुद्धि, एक होता है ठोस बुद्धि। तरल बुद्धि जो होती है वो जन्मजात होती है और ठोस बुद्धि जो होती है अर्जित होती है। कल मैंने आपको बताया था कि स्पीयरमैन ने बुद्धि के द्विकारक को सिद्धांत मतलब द्विकारक का जो सिद्धांत दिया, एक उन्होंने बताया था दो फैक्टर होते हैं, जीएस फैक्टर और एस फैक्टर। जी जो होता है वो जन्मजात होता है, एस मतलब होता है अर्जित। तो उसी प्रकार से जो है तरल बुद्धि जो है जन्मजात है और ठोस बुद्धि जो है अर्जित है। तो ये इनका छोटा सा सिद्धांत था, इसी चीज को ध्यान रखिएगा। अगला है पदानुक्रमिक सिद्धांत। देखिए जो हमारी शर्ट होती है, जो हमारी शर्ट होती है उसमें जो है बटनें कैसी लगी होती हैं, बटनें जो है क्रम से लगी होती हैं। तो वर्णन पदानुक्रमिक, देखिए शर्ट में जो बटनें होती हैं वो क्रम से लगी होती हैं, इसी वजह से इसको याद रखिएगा। पदानुक्रमिक सिद्धांत जो है फिलिप बर्नन ने दिया है। ये कहते हैं बुद्धि वह है जो सामान्य से अर्जित बुद्धि की ओर जाती है, यानी सामान्य से विशिष्ट की ओर जो है बुद्धि का विकास होता है। बालक को जो है निम्न स्तर से, बालक को छोटे स्तर से जो है उच्च स्तर की ओर सिखाना चाहिए, ये कहते हैं कौन, फिलिप बर्नन। जैसे उदाहरण देते हैं कि व्यंजन सिखाओ, पहले बच्चों को जो है क्या करो, व्यंजन सिखाओ, छोटा बड़ा का खा गा घा, मतलब ये सिखाओ, व्यंजन सिखाओ, स्वर सिखाओ। फिर उसके बाद जो है दो अक्षर के शब्द सिखाओ, का और ला कल। उसके बाद तीन अक्षर के शब्द सिखाओ, कलम, कलम, का प्लस ला प्लस मा, कलम। तो पदानुक्रमिक सिद्धांत ये कहता है कि बच्चे को जो है निम्न स्तर से उच्च स्तर की ओर सिखाना चाहिए और धीरे धीरे सिखाना चाहिए, नहीं जो है मार एक दिन में सब पढ़ा दिया तो कैसे काम चलेगा। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। अगला है हमारा सिद्धांत का व खा का सिद्धांत। देखिए का व खा का सिद्धांत हैब ने दिया है। देखिए आपने पढ़ा होगा का व खा जो है हिंदी वर्णमाला में होता है, तो का व खा का सिद्धांत हैब ने दिया है। का व खा है, का जो होता है जन्मजात होता है, खा होता है अर्जित कारक। लिखा हुआ है का व खा तत्व के मिलने से एक अन्य तत्व प्राप्त होता है गा, और जो गा तत्व होता है वह व्यक्ति को सही उद्देश्य की ओर ले जाता है और समस्या का समाधान करता है। आपसे पूछ लेगा, प्रश्न होगा जैसे का व खा में जो है खा कैसा है, अर्जित कारक है, जन्मजात कारक है, तो इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से जो हमारा आज का जो वीडियो था थ्योरेटिकल यहीं पर समाप्त हुआ। और आपके लिए आपके लिए कुछ एमसीक्यूज हैं जिससे आप जान पाएंगे कि आपने मेरे वीडियो से कितना सीखा है। पहला ही प्रश्न है धमाकेदार, समूह कारक सिद्धांत जो किसने दिया है, हैब, कैटल, थर्स्टन, रास। समूह कारक सिद्धांत जो है किसने दिया है, थर्स्टन ने दिया है। अगला गिलफोर्ड ने कौन सा बुद्धि का सिद्धांत दिया हुआ है। अगर आपने पिछला वीडियो, कल का वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा, त्रितंत्र, त्रिकारक, त्रिआयामी, बहुबुद्धि। गिलफोर्ड ने बुद्धि का त्रिआयामी सिद्धांत दिया है। तीन आम गले में फंस गए, आपका गला है और उसमें जो है तीन आम फंस गए ऐसे, भैया क्या होगा, आपका गला फूट जाएगा। गिल मतलब गला, फोड़ मतलब फोड़ना। त्रितंत्र का सिद्धांत रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने दिया है। त्रिकारक सिद्धांत जो है वो द्विकारक के बाद त्रिकारक आया था, स्पीयरमैन ने दिया है। बहुबुद्धि का सिद्धांत जो है हावर्ड गार्डनर ने दिया है। इसकी जो है बात जल्द होगी, बहुबुद्धि के सिद्धांत के बारे में बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। अगला है प्राइमरी मेंटल एबिलिटी किसकी पुस्तक है, हैब, नन, बर्नन, थर्स्टन, सभी को पता होगा थर्स्टन की। बालू के टीले का सिद्धांत जो है कहा जाता है गिलफोर्ड, थार्नडाइक का, हैब का, बर्नन का। <clears throat> तो जो भालू के टीले का सिद्धांत है, यह थार्नडाइक महोदय का सिद्धांत कहलाता है। थार्नडाइक कहाँ के निवासी थे? यूएसए के निवासी थे। एक प्रश्न आपके लिए है, संतोष व असंतोष का नियम प्राथमिक नियम सीखने का कौन सा कहलाता है? कमेंट करके बताइएगा। पांचवा प्रश्न है, का व खा का सिद्धांत में खा जो है कैसा होता है? अर्जित होता है, जन्मजात होता है, दोनों या इनमें से कोई नहीं? बड़ा ही प्यारा प्रश्न है और इस प्रकार के नए नए प्रश्न जो है आपके एग्जाम में आएंगे। तो का व खा में जो है, जो खा होता है वो आपका अर्जित होता है, मैंने पहले ही टिक कर दिया था। तो पांच में से जितने भी प्रश्न सही करे हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा, और आपको सीरीज कैसी लग रही है वो भी बताइएगा। शेयर जरूर कर दीजिएगा, शेयर करेंगे तो और भी लोग सीखेंगे मुझसे। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you friend, धन्यवाद।